हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। आज की जो रेसिपी है इसको देखने के बाद आपका मुंह से पानी ज़रूर निकल जाएगा और इसको बना के खाने का भी मन ज़रूर करेगा। इसीलिए दोस्तों आज मैं रेसिपी को कैसे बनाऊंगा ये जानने के लिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातचीत ना करके आज की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये उबला हुआ आलू और हमने यहाँ पे सात उबला आलू लिया है और इसका ऊपर का छिलका को निकाल के इसको ठंडा कर लिया और हमने इसको छोटा-छोटा करके काट भी लिया है। ये देखिए, हमने ये साइज में इसको काटा है, आप देख सकते हैं। और इसमें डालने के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा हरी सब्जी काट के रखा है। ये देखिए, मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज का प्याज को छोटा-छोटा करके काट लिया है। ये शिमला मिर्ची, ये टमाटर, टमाटर को बीज को हटा दिया है। साथ में लिया थोड़ा सा अदरक, इसको भी छोटा-छोटा काट लिया है। ये थोड़ा सा मिर्ची और साथ में लिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता। अब चलते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अभी हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा रिफाइन तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा गोटा जीरा, ऊपर से डालेंगे काटा हुआ प्याज। और प्याज को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्ची और इसके बाद डालेंगे काटा हुआ टमाटर और लास्ट में काटा हुआ अदरक और हरी मिर्ची को भी इसमें डाल देंगे। और इन सबको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसको थोड़ी देर अच्छी तरह से फ्राई भी कर लेते हैं। दोस्तों हमने इसमें सारा प्याज को नहीं डाला है, आधा प्याज को डाला है, आधा प्याज को बचा कर रखा है, बाद में इसमें ऐड करेंगे। इसको थोड़ी देर फ्राई करने के बाद ये देखिए दोस्तों, इसका कलर एकदम चेंज हो गया है। अब हम इसी स्टेज में इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार। और इन सबको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको भी थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अभी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसको लेके हमारा काटा हुआ जो आलू है उसको ऊपर इसको डाल देंगे। और इसको डालने के बाद अब हम इसका ऊपर डालेंगे काटा हुआ प्याज, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा मिक्सचर, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा पापड़ी। और पापड़ी को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ट्रायंगल चिप्स। और इसको डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मूंगफली का दाना। और इन सबको डालने के बाद अब हम इसको धीरे-धीरे करके अच्छी तरह से आपस में मिक्स कर लेंगे। दोस्तों हमें इसको एकदम धीरे-धीरे और हल्के-हल्के हाथों से मिक्स करना है। आज मैं जिस तरीके से रेसिपी को बना के आपको दिखा रहा हूँ, मेरे बताए हुए तरीके से आप एक बार घर में इसको बना के ट्राई कीजिए, आपके बहुत पसंद आएगा। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स भी कर लिया है।
ये अभी से इतना अच्छा लग रहा है, आप इसको ऐसे ही खा लेंगे। ये देखिए अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा काला नमक और इसको डालने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, ऊपर से डालेंगे हल्का सा डेली यूज नमक। ये देखिए दोस्तों, ये इमली का चटनी, इसको हमने पहले ही बना के रखा था। अभी हम इसमें इमली का चटनी को भी ऐड करेंगे। इसको इसमें डालने से इसका टेस्ट और चार गुना बढ़ जाता है, इसलिए आप जब भी इसको बनाएं इसमें इमली का चटनी का यूज ज़रूर करें। इन सारे सामग्री को डालने के बाद अब हम इसको फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा, सबसे लास्ट में हम इसमें और एक चीज़ डालने वाले हैं, जिससे कि इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और इसका लुक भी बढ़ जाएगा। तो चलिए अब हम इसमें डालते हैं बारीक सेव का भुजिया और इसको डालने के बाद इसको फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों इसी बारीक सेव को लास्ट में डालने से इसका लुक भी बढ़ जाता है और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। और ये देखिए दोस्तों, अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अभी इसको देखने के बाद आपका खाने का मन कर रहा है ना, तो चलिए दोस्तों अभी हम इसको थोड़ा-थोड़ा करके प्लेट में सर्व करते हैं। और ये देखिए दोस्तों, हमारा आलू का भेल बन के रेडी हो गया है। आलू का भेल तो बहुत तरीके से बनता है, लेकिन मैंने आज इस वीडियो में अपने तरीके से बना के आपको दिखाया है। अब हम इसका ऊपर इमली का थोड़ा बचा हुआ चटनी को भी डाल देंगे, ये देखिए। और इसको डालने के बाद अब हम इसका ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया पत्ती भी डाल देंगे और ऊपर से थोड़ा सा सेव का भुजिया भी डाल देंगे। और ये देखिए हमारा आलू भेल बन के पूरी तरह से रेडी हो गया है। अब हम इसको आराम से बैठ के खा सकते हैं। दोस्तों इसी तरह नया नया वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि मेरा आने वाला हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए और आप सब मेरा वीडियो का पूरा आनंद उठा सकते। दोस्तों आप सबको मेरा आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.